हाँ तो भाइयों, क्या आपको एक इलेक्ट्रिक ऑटो चाहिए आपके बिजनेस पर्पस के लिए? और क्या आपको एक इलेक्ट्रिक स्कूटर भी चाहिए अपने दोस्तों और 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 जो भी है उनको घुमाने के लिए? तो ये हो सकता है सिर्फ एक ही इलेक्ट्रिक व्हीकल से।
अरे अरे वाह! लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है?
अरे टेंशन क्यों ले रहे हो, मैं हूं ना, मैं बताता हूँ कैसे हो सकता है। अभी हाल ही में हीरो मोटर कॉर्प ने जयपुर में एक इवेंट रखा था जहाँ पे उन्होंने आईसी व्हीकल को भी दिखाया, हम इसी आईसी व्हीकल पर काम कर रहे हैं, और एक दो को उन्होंने वहाँ पे लॉन्च भी किया। साथ ही साथ हीरो मोटर कॉर्प ने कुछ इलेक्ट्रिक व्हीकल को भी लोगों से इंट्रोड्यूस कराया, अनवील किया, बताया उसके बारे में, जिसमें हमें हीरो की surge S32 देखने को मिली। ये two in one electric vehicle है, ऑटो भी है, स्कूटर भी है। लेकिन अब आप सोच रहे होंगे कि इसे ऑटो से स्कूटर बनाने में हमें क्या करना पड़ेगा, तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ना आपको मैकेनिक बनने की ज़रूरत है और ना ही रिंच प्लस लेके घूमने की ज़रूरत है। सिर्फ एक स्विच की मदद से आप तीन मिनट के अंदर ही अपनी ऑटो को इलेक्ट्रिक स्कूटर में बदल देंगे। उसके बाद मौजे काटिए, जो भी करना है करिए। अभी तक जितना मैंने आप लोगों को बताया, इतना सुन के तो आप काफ़ी मतलब सोच रहे हैं इनोवेटिव गाड़ी है, इससे कुछ अलग-अलग तरीके भी किए जा सकते हैं। सपोज that आपकी गर्लफ्रेंड की शादी दूसरे से हो रही है तो उसको उसके घर से भगा सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कर पाइएगा। बताता हूँ क्यों, क्योंकि इसके साथ आप लोग को टॉप स्पीड थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा। उसके पहले बैटरी और मोटर के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद टॉप स्पीड के बारे में जानेंगे। सो, दोनों ही व्हीकल के लिए अलग-अलग बैटरी और अलग-अलग मोटर यूज किए गए हैं। सपोज इलेक्ट्रिक स्कूटर के लिए अलग और इलेक्ट्रिक ऑटो के लिए अलग। इलेक्ट्रिक स्कूटर की बात करें तो इसमें आपको 3.5 किलोवाट का मोटर देखने को मिलेगा और 3 किलोवाट आवर का बैटरी देखने को मिलेगा। और जब हम इलेक्ट्रिक ऑटो पे आते हैं तो यहाँ पे आपको 11 किलोवाट आवर का बैटरी देखने को मिलेगा और 10 किलोवाट की मोटर देखने को मिलेगी। दोनों की जोड़ दिया जाए तो 13 किलोवाट का मोटर हो जाता है और 14 किलोवाट के ऑलमोस्ट 14.5 किलोवाट आवर के ऑलमोस्ट बैटरी हो जाती है। अब बात करते हैं टॉप स्पीड की, तो टॉप स्पीड भी दोनों की अलग-अलग है। इलेक्ट्रिक स्कूटर 60 के एम पी एच के टॉप स्पीड के साथ जाती है और इलेक्ट्रिक ऑटो 50 के एम पी एच के टॉप स्पीड के साथ जाती है। साथ ही साथ आपको इसमें तीन अलग-अलग यूटिलिटी पर्पस भी देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि इसे आप कार्गो में भी ले सकते हैं, इसे आप लोडर सेगमेंट के लिए भी ले सकते हैं और इसे आप पैसेंजर के लिए भी ले सकते हैं, पैसेंजर को इधर-उधर लेके जाने के लिए। तो ये काफ़ी इनोवेटिव है गाड़ी। वैसे आपको क्या लगता है ये इंडिया में चल पाएगी? वैसे मुझे तो नहीं पता है कि चलेगी कि नहीं चलेगी, लेकिन इसके साथ मैं बहुत ही अमेजिंग अमेजिंग कामें करूंगा, बहुत ही अतरंगी अतरंगी कामें करूंगा। इलेक्ट्रिक ऑटो को लेके जाऊंगा, कुछ अलग करनामे करूंगा उधर, और इलेक्ट्रिक स्कूटर से उधर से भाग जाऊंगा। <laughs> ऐसा नहीं करना है मुझे, पुलिस के हाथ नहीं पकड़ा जाना।
तो इसके साथ मैं कुछ खास नहीं करने वाला, ये अभी देखने को भी मिलेगी इंडिया में कि नहीं इसके बारे में भी कोई कंफर्मेशन नहीं है। ये एक कॉन्सेप्ट मॉडल था जो कि उन्होंने वहाँ पे दिखाया कि हम इस पे काम कर रहे हैं, और I hope लोगों को ज़्यादा पसंद आ जाती है ये कॉन्सेप्ट, तो ये ला भी सकते हैं। लेकिन मुझे जहाँ तक बात की जाए तो मुझे उतना नहीं लगता कि ये इंडिया में उतनी चल पाएगी, क्योंकि इतना इनोवेशन किया गया है इसके साथ, तो इसमें खर्चे भी बहुत ही लगे होंगे, पैसे भी बहुत लगे होंगे, जो कि इस गाड़ी को एक्सपेंसिव बना सकता है। और बात की जाए इलेक्ट्रिक कार की तो एम जी कॉमेट हमें सात से आठ लाख, आठ लाख के करीब में एक शोरूम प्राइस के साथ मिल जाती है। और जब ये पाँच से छः लाख में एक शोरूम प्राइस के साथ मिलेगी, जहाँ तक मेरा ओपिनियन है, तो आप कौन सा चॉइस कीजिएगा, एम जी कॉमेट को लेना पसंद कीजिएगा या इसको लेना पसंद कीजिएगा? वैसे जहाँ तक मुझे लगता है कि सब लोग एम जी कॉमेट के साथ ही जाएंगे। वैसे आप कमेंट में ज़रूर बता सकते हैं कि आप किसके साथ जाएंगे, और क्या आपको भी लगता है कि ये two in one electric vehicle चल सकती है इंडिया में, कमेंट में ज़रूर बताएं। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। जल्दी से एक लाख सब्सक्राइबर हमारा पूरा करवाएं। सिल्वर प्ले बटन आने वाला है जिसको लेकर मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ, तो जल्दी से करवा दीजिए, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ही मेहनत लगता है, तो आपका तो करना बनता ही है। और कमेंट में जो भी पूछना हो कमेंट में पूछ सकते हैं। तो चलिए यहीं पर करते हैं वीडियो को समाप्त। Go green go इलेक्ट्रिक।